तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले सवाल को देखो यह बहुत ही कॉमन सवाल है और बहुत फेमस है और अगर आयोपी की एक स्टेंडर्ड रिजल्ट आया था और इसको तो आप डाइरेक्ट कर सकते हो कि अगर कोई और इसके प्लेन के पर्पेंडिकुलर ओमेगा से गुम रहा है और इसके एक डाइब डबलब होगा है अगर यह राड है और मैगनेटिक फिल्ड भी यहां पर कागज के प्लेन के पर्पेंडिकुलर क्रॉस मतलब इनवाड और यह ओ है और यह ओमेगा से गुंधे यह वाला जो इंड होता है वो निगेटिव इंड हो जाता है यहांपे शारे एलेक्टान स्थैक्प्रमेल हो जाते हो इनपे फोर्स लगता है centrifugal force तो यह ind A हो जाता है और ind B तो यह negative हो जाएगा तो यह positive हो जाएगा मतलब potential of point O is greater than potential of point A और अगर equivalent battery देखोगे तो यह जो rod है वो equivalent plus minus ऐसे battery की तरह behave करेगा जिसका EMFE होगा और अगर मैं resistance यहां से connect करूँगा तो यह जो resistance है इसमें current ऐसे flow होगा I ऐसे current है ऐसे flow होगा तो यहां से इसमें तुम देखोगे तो इस EMFE की value मैं थोड़ा detail में समझा रहा हूँ आपको पता होगा रटे होगे तो half half B omega L square होता है तो half B omega square half यह कभी सही नहीं है सकता है half B half B omega L square मतलब यह option सही है कैसे आया चाहो तो इसको तुम derive कर लो वैसे तो यह सब लोग derive कियोंगे फिर भी चलो मैं करीदेता हूँ यहां से x distance पर जाके एक छोटा सा element ले लो dx और यह dx element linear velocity V से घूम रहा है जिसकी value x omega के equal होगी तो इस differential element जिसकी length dx है उस पर इसमाल e-mf e develop होगा जिसकी value होगी वै कितना होगी जिसकी value introduce e-mf B V L होता है L यहां पर dx आ जाएगा और B और V की value यहां जाएगा x omega dx और यह de अब मैं इसको integrate करूँगा यहां पर x is equal to 0 पर e-mf 0 था और x is equal to capital L पर e-mf e है तो यहां से e की जो value आ जाएगी B omega L square by 2 आ जाएगी यह वाली चीज़ ठीक है और भी तरीके हैं और नहीं तो आपको second method मतलब और भी तरीके इसको कर सकते हो तो थेंक बैबै टेक केर